नमस्कार, आप देख रहे हैं News4Nation और मैं हूं प्रियदर्शन। बिहार में भारतीय जनता पार्टी अपनी सरकार बनाने के लिए लगातार तमाम तरीके की रणनीतियां बना रही हैं और इस बार भारतीय जनता पार्टी ने एक ऐसा बदलाव किया है जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सबसे खास माने जाने वाले शख्स को बिहार भाजपा में सबसे अहम जिम्मेदारी दी गई है। जी हां, हम बात कर रहे हैं सुनील ओझा की, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के संसदीय क्षेत्र वाराणसी के पीएमओ के कार्यालय को देखते थे और अब वे बिहार भाजपा में सह प्रभारी बनाए गए हैं। सुनील ओझा को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सबसे खास माना जाता है और पीएम मोदी के सबसे खास को उन्हें भारतीय जनता पार्टी ने मौजूदा समय में भारतीय जनता पार्टी बिहार के प्रदेश का सह प्रभारी बना दिया है। अगर हम सुनील ओझा की बात करें तो सुनील ओझा पीएम मोदी के उन लोगों में शामिल हैं जिन्हें पीएम मोदी के निकटस्थों में माना जाता है। गुजरात से आने वाले सुनील ओझा जब गुजरात में गुजरात से आने वाले सुनील ओझा जब गुजरात में नरेंद्र मोदी मुख्यमंत्री हुआ करते थे तो उस दौर में भी प्रधान जो नरेंद्र मोदी थे उनके निकटस्थों में शामिल थे। बाकायदा उन्होंने वहां से विधानसभा का चुनाव भी लड़ा था। इतना ही नहीं, जब वर्ष 2014 में नरेंद्र मोदी ने वाराणसी से संसदीय चुनाव लड़ने का निर्णय लिया तो उस समय जिन लोगों को नरेंद्र मोदी के चुनाव की जिम्मेदारी संभालने के लिए वाराणसी भेजा गया था उसमें गुजरात से आने वाले सुनील ओझा को सबसे पहला नाम थे जिन्हें वाराणसी भेजा गया। बाद में वर्ष 2014 और 19 में जब पीएम मोदी ने लगातार वहां से दो चुनाव जीते तो उसके बाद से वहां पे प्रधानमंत्री कार्यालय के जो तमाम कामकाज है वो सुनील ओझा देख रहे थे। और अब उन्हीं सुनील ओझा को भारतीय जनता पार्टी ने अपनी सबसे अहम जिम्मेदारी सौंपते हुए भाजपा बिहार प्रदेश का सह प्रभारी नियुक्त करके भेजा है। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा की ओर से उनके नाम के जो नियुक्ति है उसके आज ऐलान किया गया है और सुनील ओझा अब बिहार में आएंगे और बिहार में आकर के बिहार प्रदेश भाजपा के सह प्रभारी के रूप में काम करेंगे। अगर आप सुनील ओझा की बात करें तो सुनील ओझा एक ऐसे व्यक्ति के रूप में जाने जाते हैं जिनका सांगठनिक कौशल तो बेहतरीन है ही, साथ ही साथ वे प्रधानमंत्री मोदी की नीतियों को और वह जिस सोच के साथ भाजपा को मजबूत करते हैं और भारतीय जनता पार्टी को चुनावी मोड में हमेशा तैयार रखने के लिए तैयारी करते हैं, उसकी रणनीति बनाने वाले खास रणनीतिक उपकारों में सुनील ओझा का नाम शामिल है। तो अब वही सुनील ओझा बिहार आएंगे, बिहार में सहप्रभारी के रूप में अपनी भूमिका अदा करेंगे और वर्ष 2014 से लगातार वाराणसी में दिखने वाले सुनील ओझा अब बिहार आकर के बिहार भाजपा में सह प्रभारी के रूप में काम करेंगे। तो जैसा मैंने आपको बताया कि गुजरात के भावनगर से आने वाले सुनील ओझा लंबे अरसे से नरेंद्र मोदी के करीबी हैं, तो वो अपने सबसे करीबी को अब बिहार भेजा गया है नरेंद्र मोदी के द्वारा। ऐसा क्यों किया गया है, तो इसे लेकर के भी एक बेहद खास बातें कही जा रही हैं। दरअसल अगले वर्ष यानी कि वर्ष 2024 में लोकसभा का चुनाव है और बिहार में लोकसभा की 40 सीटें हैं। भारतीय जनता पार्टी बिहार में 40 की 40 लोकसभा सीटों पर शानदार प्रदर्शन करने के लिए कृतसंकल्पित है। तो ऐसे में पीएम मोदी की योजना है कि वह भाजपा को ज़्यादा से ज़्यादा सीटों पर चुनाव जिताएं। पिछले सप्ताह ही बिहार में बिहार प्रदेश भाजपा के अध्यक्ष के रूप में samrat chaudhary को नई जिम्मेदारी दी गई थी। samrat chaudhary को अध्यक्ष बनाने के बाद अब यह भाजपा में बिहार में हुआ दूसरा सबसे बड़ा बदलाव है, जिसमें सह प्रभारी के रूप में अब sunil ojha को आगे बढ़ाया गया है और माना जा रहा है कि यह सब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सुझाव के बाद हुआ है कि उन्होंने अपने सबसे खास शख्स को बिहार भेज दिया है और sunil ojha बिहार में सह प्रभारी की जिम्मेदारी संभालेंगे और 2024 के लोकसभा चुनाव और 2025 के बिहार विधानसभा चुनाव के पूर्व भाजपा को एक-एक सीट पर मजबूत करने और एक-एक कार्यकर्ता को जमीन पर आकर के अपने काम को अंजाम देने के लिए वह पीएम मोदी की नीतियों को बिहार में आगे बढ़ाएंगे। तो sunil ojha के रूप में बिहार भाजपा को सह प्रभारी का यह जो जिम्मा मिला है, यह आगे आने वाले समय में बिहार भाजपा में क्या बदलाव लाएगा, हम आपको तमाम अपडेट्स बताएंगे। फिलहाल हम आपको यह छोड़े जाते हैं बताकर कि पीएम मोदी के सबसे खास sunil ojha अब बिहार में सह प्रभारी के रूप में अपना जिम्मा संभालेंगे।